हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। मैं कुणाल, मैं फिर से एक नया केक लेकर के आया हूँ जो बहुत ही खूबसूरत थीम पे ये केक बनने वाला है। आप लोग को जैसे पता है कि आज रक्षाबंधन का त्यौहार है, तो ये जो केक मैं बनाऊंगा वो भी रक्षाबंधन थीम पे ही केक बनाने वाला हूँ। आप लोग जानते हैं कि रक्षाबंधन त्यौहार जो है बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही ब्यूटीफुल त्यौहार है। आप लोगों को पता होगा कि हर एक बहन जो है अपना भाई की कलाई पे राखी बांधती है। तो आज आप लोगों के साथ में राखी का केक किस तरीके से बना सकते हैं, आज मैं उसी का रेसिपी आप लोगों के बीच शेयर करूंगा। आप लोग रक्षाबंधन का केक बना करके और भी बढ़िया तरीके से आप राखी सेलिब्रेट कर सकते हैं अपने भाई और बहन के साथ में। तो चलिए सबसे पहले हम राखी बनाने के लिए कैसे बनाते हैं उसकी रेसिपी सीख लेते हैं। तो फॉन्डेंट से ये वाला जो राखी बनेगा वो फॉन्डेंट से बनेगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मैं हर एक कलर को फॉन्डेंट को बेल करके इस तरीके से अब पूरा जो फ्लावर्स की जो कटर रहती है, आप अपने हिसाब से फ्लावर्स कटर यहाँ पे यूज कर सकते हैं। आप लोगों के पास जिस तरीके का छोटा बड़ा जो जो भी कटर है, आप उस तरी उसी कटर से आप इस तरीके का फॉन्डेंट से पूरा बेल करके हर डिफरेंट फॉन्डेंट को कट कर लें। आपको जो भी कलर का जो भी कलर कॉम्बिनेशन का राखी बनाना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पहले मैंने येलो कट किया, फिर ग्रीन, फिर रेड, फिर ब्लू, फिर इस तरीके से वाइट फॉन्डेंट, पूरा फ्लावर इस तरीके से छोटा बड़ा हम यहाँ पे कट कर लिया हूँ। तो चलिए फटाफट से आज आप लोगों को भी राखी किस तरीके से आप बना सकते हैं, मैं आज आप लोगों को बना करके दिखाता हूँ फॉन्डेंट से। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मैं यहाँ पे येलो फॉन्डेंट लिया हूँ, बड़ा वाला फ्लावर्स का। उसके बाद इस तरीके से हम यहाँ पे डिफरेंट कलर को एक दूसरे के ऊपर इस तरीके से सेटिंग कर देंगे। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि पूरा एक राखी का जैसा यहाँ पे मेरा बन करके रेडी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारे पास जितना भी फ्लावर्स है उसको हर एक फ्लावर्स को हम यहाँ पे राखी बना लेंगे। और काउंटर का जो डिस्प्ले केक मैं बनाता हूँ उसमें बहुत ही ब्यूटीफुल तरीके से डेकोरेशन करके दूंगा, क्योंकि कस्टमर भी हमारे पास राखी के लिए केक लेने के लिए ज़रूर आते हैं, स्वीट भी लेते हैं। तो किन्हीं को अगर राखी का केक अगर पसंद है तो वो राखी केक भी लेकर जा लेकर के जाते हैं, ताकि इनसे वो राखी सेलिब्रेट अपना कर सके। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे मैं दो राखी बना चुका हूँ। सेम इसी तरीके से आप अपना राखी को कंप्लीटली पूरा बना लें और केक भी आप अपने हिसाब से जिस तरीके से आपको जो फ्लेवर का केक पसंद है तो आपको जो फ्लेवर का केक बनवाना है आप अपने फ्लेवर के हिसाब से अपना केक को डेकोरेशन राखी थीम पे कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेरा जितना भी राखी बनाना था यहाँ कंप्लीट कर लिया हूँ। उसके बाद आप अपने हिसाब से भी अच्छा से अच्छा डेकोरेशन कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे थाली बना रहा हूँ। थाली में भी आप अपने हिसाब से भी डेकोरेशन कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सबसे पहले थाली में जो है थोड़ा सा अच्छा तो मैं डाल रहा हूँ। ये जो अच्छा तो मैं बनाया हूँ ये भी फॉन्डेंट से ही बनाया हूँ। वाइट फॉन्डेंट को थोड़ा सा चावल का जैसा बना करके इस तरीके से पूरा थाली में मैं डेकोरेशन कर रहा हूँ, क्योंकि हर बहन जो है अपना भाई को राखी बांधने से पहले तिलक वगैरह लगाती है, तो उसी थीम पे ये वाला जो थाली का डेकोरेशन मैं कर रहा हूँ। यहाँ पे अच्छत डाला हूँ, उसके बाद यहाँ पे चंदन भी डालूंगा, थोड़ा सा रोरी भी जो है वो अपने हिसाब से हम बना करके डालूंगा। और ये जो चंदन रोड़ी बनाया हूँ कोकोनट पाउडर से मैं कलर करके मैं इस तरीके का डेकोरेशन कर रहा हूँ। ये वाला वीडियो आप लोग शेयर ज़्यादा से ज़्यादा कीजिए। अगर आप हमारे चैनल पे नए तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए और एक प्यारा सा कमेंट आप लोग लास्ट में ज़रूर हैप्पी रक्षाबंधन लिख करके अपने भाई के लिए ज़रूर कमेंट कर दीजिएगा। तो देख सकते हैं यहाँ पे मेरा जो थाली है वो भी डेकोरेशन कंप्लीट हो गया है। उसके बाद आप लोगों को जैसे अपना भाई को स्वीट वगैरह भी खिलाते हैं, मुँह मुँह भी मीठा करते हैं, तो उसके लिए भी यहाँ पे मैं प्लेट थाली मेरा रेडी है। तो देख सकते हैं हर एक थाली पे मैं दो पहले मोतीचूर का लड्डू लगा रहा हूँ। ये मोतीचूर लड्डू मेरा ओरिजिनल है क्योंकि मेरा स्वीट शॉप है, तो हम मोतीचूर लड्डू से ही थोड़ा सा स्मॉल लड्डू बना करके आज डेकोरेशन आप लोगों को बता रहा हूँ। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि काजू बर्फ़ी जो है वो भी काजू बर्फ़ी यहाँ पे दो पीस मैं यहाँ पे रख रहा हूँ। ये भी ओरिजिनल है, ये भी पूरा स्वीट है क्योंकि हमारा जो शॉप है वो स्वीट शॉप ही है। तो हम लोग अपना डेकोरेशन के हिसाब से हमको लगा नहीं भाई को थोड़ा सा ओरिजिनल मिठाई भी खिलाना चाहिए, तो हर एक बहन के लिए यहाँ पे मैं ओरिजिनल स्वीट से थाली कंप्लीट कर रहा हूँ। उसके बाद यहाँ से थोड़ा सा आ, पिस्ता कसाटा भी स्वीट में यहाँ पे लगा दिया हूँ। ये जो मैं बनाना बनाया हूँ वो मेरा फॉन्डेंट का था। तो चलिए मेरा राखी का पूरा हर डेकोरेशन कंप्लीट हो गया, तो फटाफट से आइसिंग भी कर लेता हूँ। तो देख सकते हैं मैं आपको एक आइसिंग केक कंप्लीट करके आज आप लोगों को बता रहा हूँ कि आप कैसे अपना राखी स्पेशल केक को और बढ़िया तरीके से डेकोरेशन कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं एक केक फर्स्ट में आइसिंग कर रहा हूँ, वो भी मेरा एगलेस केक में बना रहा हूँ क्योंकि ये रक्षाबंधन का त्यौहार है, हिंदू का पर्व है। तो ये जो केक है मैं एगलेस में ही बना रहा हूँ, इसको हम अंडा वाला केक पे बिल्कुल भी नहीं बनाऊंगा। तो देख सकते हैं यहाँ पे मेरा आइसिंग भी कंप्लीट हो गया है। आप केक अपने हिसाब से किसी कलर कॉम्बिनेशन में भी आप अपना बना सकते हैं। यहाँ पर मैं वाइट का ही आइसिंग किया हूँ, इसके ऊपर मैं क्या थोड़ा सा ग्लेज डालूंगा। अगर आप चाहे तो न्यूट्रल जेल वगैरह से भी आप इसका टॉपिंग कर सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि मेरा फिनिशिंग कंप्लीट हो गया है। उसके बाद चलिए फटाफट से यहाँ पे मैं ग्लेज भी बना करके इस तरीके से पूरा कवर कर देता हूँ। इस तरीके से मैं पूरा ग्लेज से टॉपिंग कर देता हूँ। उसके बाद इसका क्या डेकोरेशन है वो आपको आगे वीडियो में देखने के लिए मिलेगा। जो मैं राखी स्पेशल केक, जो भी मैं राखी का डेकोरेशन के लिए जो मैं बनाया हूँ उसी से हमको पूरा डेकोरेशन करना है। तो इस तरीके से यहाँ पे मैं पहले चॉकलेट का यहाँ रिबन का यहाँ पे लगा देता हूँ। देख सकते हैं मेरा रिबन भी कंप्लीट हो गया। उसके बाद यहाँ पे वाइट चॉकलेट का इस तरीके का डेकोरेशन कर दिया। और ये देखिए इतना सारा जो है राखी स्पेशल के लिए मैं राखी बना करके रखा हूँ। इसी से मैं पूरा केक जो भी मैं काउंटर डिस्प्ले के लिए केक दूंगा पूरा इसी से मैं कंप्लीट करूंगा। तो देख सकते हैं इस तरीके से पहले यहाँ पे मैंने एक रस्सी रख दिया है। उसके बाद इस तरीके से राखी यहाँ पर केक पे इस तरीके से देखिए ये पूरा राखी जो है पूरा बना करके कंप्लीट है। तो ये केक पे मैं दो राखी रखूंगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक में जो है मैं रेड कलर का राखी रखा हूँ, दूसरा वाला मैं व्हाइट कलर का राखी रखा हूँ। और इस तरीके से जो मैं पूजा एंड स्वीट का जो थाली भी बना करके रखा था वो भी इस तरीके से यहाँ पे केक पे मैं डेकोरेशन कर देता हूँ। उसके बाद मैं थोड़ा सा सिल्वर बॉल वगैरह लगा करके डेकोरेशन करूँगा। सेम डेकोरेशन इसी तरीके पूरा काउंटर डिस्प्ले के लिए जो भी और राखी बना करके रखा था पूरा डिस्प्ले का केक मैं बना करके रेडी करूँगा। और देख सकते हैं पूरा बन करके मेरा केक जो है रेडी है। आप लोग अपना राय जरूर बताइएगा और अपना भाई के लिए हैप्पी रक्षाबंधन जो कमेंट में जरूर लिखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए डिजाइन के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय झारखंड।